नमस्कार साथियों, आप लोग देख रहे हैं VIP News Today. मैं A.K.Siddharth। इस वक्त हम लोग मौजूद हैं बोचहां उपचुनाव में। आ, मुजफ्फरपुर ये ज़िला है Bihar का और यहाँ पर सभी पार्टियाँ अपना दमखम झोंक रही हैं और निरंतर प्रचार प्रसार यहाँ पर ज़ोरों से देखने को मिल रहा है। आप लोगों में निरंतर दिखा रहा हूँ अब हर गली मोहल्ले शहर गांव में जा कर के कि किस तरह से जो है आ, यहाँ पर राजनीति की जा रही है। गर्मा गर्मी बहुत बड़े पैमाने पर बनी हुई है। इस वक्त हमारे साथ में हमारे कुछ साथी मौजूद हैं, आइए आपसे जो है आ, बातचीत करते हैं। क्या नाम है सर आपका?
जी, मेरा नाम अर्जुन सहनी हुआ।
आ, क्या करते हैं सर आप?
सर हम गोपालगंज से हैं, आ, व्यवसाय से जुड़े हुए हैं सर।
आ, किस तरह का व्यवसाय करते हैं?
सर बिल्डिंग मटेरियल का व्यवसाय है सर।
तो इनका जो व्यवसाय है वो आ, जो घर मकान बनते हैं उसके लिए जो रॉ मटेरियल यूज होता है, सीमेंट है, सरिया है, ईंटें हैं, वो सामग्री इनके यहाँ मिलती है। आप लोग अगर चाहें तो एड्रेस क्या है सर आपका?
एड्रेस सर है हमारा मोहम्मदपुर चौक पे, मोहम्मदपुर पुरानी बाज़ार, वहाँ से दो किलोमीटर हट के है। वहाँ पे हमारा जय Nishad ट्रेडर्स के नाम से छड़ सीमेंट गिट्टी बालू की दुकान है सर।
तो इनका जय Nishad राज के नाम से वहाँ ट्रेडर है। आप लोग अपना घर मकान बना रहे हैं तो उसके लिए जो भी रॉ मटेरियल चाहिए वहाँ से लीजिएगा। अच्छा, आप गोपालगंज के रहने वाले हैं, लेकिन इस वक्त आप लोग बोचहां उपचुनाव में मौजूद हैं, किस लिए?
सर बोचहां उपचुनाव में हम लोग आए हुए हैं। मुकेश जी का जो संघर्ष देखे हम लोग तो अच्छा नहीं लगा, हम लोगों को बर्दाश्त नहीं हुआ कि आखिर हम लोगों के पास कुछ अनुभव है, ज्ञान है और हमारे ही नेता अति पिछड़ा के बेटा आज उतना संघर्ष कर रहे हैं और बीजेपी वाले अपना टोटल मंत्री झोंक दिए हैं, विधायक को लगा दिए हैं, तो हम लोगों को भी रहा नहीं गया। हमारे पास समय था नहीं, कुछ स्थिति भी हमारी माने जाने लायक नहीं थी, लेकिन हमने सोचा, रात को सोते थे तो हमें लगता था कि हमें जाना चाहिए, मेरा भाई कहीं लड़ रहा है और लोग नेता बनने के लिए जाके वहाँ यदि बीजेपी के लोग मदद कर रहे हैं और वो जो व्यक्ति हैं हमारे मान सम्मान अधिकार के लिए लड़ रहे हैं, हमारे बच्चों की मान सम्मान अधिकार के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, अति पिछड़ा समाज के लिए लड़ रहे हैं, तो हमें लगा कि हमें जाना चाहिए। तो हमने अपना व्यवसाय को अपने भाई साहब के लिए तीन चार रोज़ के लिए हैंड ओवर करके हम अब यहाँ बोचहां विधानसभा में सर आए हुए हैं और जो भी हमारे अनुभव है, नॉलेज है, उसको हम ज़मीन पर उतारेंगे और मुकेश सहनी जी को हम मदद करेंगे।
हम्म। हाँ।
बाकी जो आगे होगा वो जनता जनार्दन के ऊपर है।
तो इनका कहना है कि इनका जो व्यवसाय है उसको ये तीन चार पाँच जो भी समय लगे उसके लिए उसको स्टॉप करके बंद करके और माननीय मंत्री जी को यहाँ मदद करने के लिए आए हैं, उनको चुनाव जिताने के लिए आए हैं। अच्छा, एक बात बताइए, अभी आप देख रहे होंगे यहाँ जो मैंने मतलब आप प्रचार प्रसार कर रहे हैं तो भाजपा के मंत्री, विधायक, कार्यकर्ता यहाँ लगे हुए हैं, तो भाजपा के अंदर ये डर है या प्रचार कर रही है, क्या लगता है आपको?
सर, उनके अंदर तो डर सा हो गया है कि आज बताइए एक उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी सन ऑफ मलाह श्री मुकेश सहनी जी से डरकर, एक अति पिछड़ा के बेटा से डरकर अपना टोटल अवकाश झोंक दी हुई है और भाजपा के लिए ये सीट नाक की बात हो गई है, लेकिन भाजपा यहाँ पे तीन नंबर पे जाएगी और बुरी तरह से तीन नंबर पे रहेगी। ये हम लोगों का अनुभव है। आज तीन चार दिन से हम लोग क्षेत्र में लगे हुए हैं सर, और ये अनुभव दिख रहा है कि लोग से यहाँ पे जनता से जो प्यार स्नेह मुकेश जी के प्रति मिल रहा है, एक अच्छा इतिहास रचने वाले हैं सन ऑफ मलाह मुकेश सहनी जी, और अति पिछड़ा के एक मान सम्मान अधिकार को यहाँ पे मजबूती से कायम करेंगे।